लो प्राइंट्स में डॉक्टर अभिहासार के तदिल TBR वेचिरेजन कोटिंग जासिज होताई है हमने एक न्यू पोर्ट लॉंच गिया है जिसमों मैं आपको पुरा फॉर्स्टीयम में जो संस्क्रिप आपका है पुरा स्लेवर्स के अपोर्डिंग आपको करने पूरा डेटेल में और आपको साफ में वही बताऊंगी कि आपको लिखना केसे है एक्षाम संस्क्रिप ने क्या होता है हमको सारी की समझनी करती है और उनको याद करने का करीका यहां पर संस्क्रिप को पोड के तूर याद नहीं करते है जैसे आज के वीडियो में आपको बताऊंगी जैसे बीर्ग संधी में आपको कहाने वाली है तो वहाँ पे पूरा आपको detail में तहले समझना है, इसी की बाद में आपको समझे करता होगी है, रच्के यहां पे पे टीभीजि़ आपको याद लेगे और हमने अभी अभी संस्टिप लॉंच किया हुआ है तो लगभग दो से तीन महिमें में आपको पुरा कंपीट करा दे ही निया स्कुर्ड गिंगे अंगर से आपको एक इस वीडियो अप्लेड होगा किसी दिन पहले शिरूत लिया है किसे मैंने आपको पहले महिशा कुष्ण पठादिया है तो अगर वह नहीं पता कि इसे संदिया तो चुरू करते हैं तो संधी क्या होती है कि हमारे इस लगत में संस्कित आया था संधी क्या होती है चुरू के निल को संधी करते है ना दो अधिक वर्णों के पास पास आने के परिनाम शरुप जो विकार उपण होता है उससे संधी होती है कि और एक नया विकार उपण वितार मासला कोई परिवर्टिक रूफ लोगता है संधी बहुत में परकार करण दूर्वर्णों को अधित बरने के मिल के इसा किस प्रकार को हो सब्सक्राइब प्रकार से प्रकार से सब्सक्राइब अभी आगे जाके मैं आपको आज स्वर संदी और उपने बीर्ग संदी को डेटेल में पर्थाने ज़नी के सांस में जिसको ग्यंजन संदी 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 जिसको ग्यंजन संधी के डिट कितने प्रकार के हैं तो आप अराम से लिख सकते हैं संधी निश्क का सीन प्रकार के शेटी आपको इस फ्लोटार बनाएंगे कि संधी के बिट को वहां पर लिखेंगे तो आप यहां पर इसा और लिख सकते हैं स्वर्व संधी को अंगि विखर संधी को हम क्या बोलते हैं अट री बोलते हैं आप बूलेंगे मवनय अख्या होता है तो महसय ओर सुठ्र मेंतना अख्या सवावथ आपे पूरत सुवर आयता गूरोच लेकट शॉक्र आई से भूरुप हो विले का तुमोरण तुर को लेकर नृखाव Candee सुठ्र आयता से कहती है तो आती ग्लास में हम स्वर संधी पतेल में पढ़ेंगे और उनमें से पेवल एक संधी से विक्तार कुरुआ करने वाले हैं तो श्वर संधी क्या होती है परिभास का है श्वर मतलट क्या है वेकि आ थोटा बढ़ा ए ऐसे करके विक्तीर स्वर हमारे होती है तो यहां पे श्वर के साथ स्वर का मेल वहां पे श्वर संधी होगी श्र के साथ अगर जयंजन है, जयंजन के साथ जयंजन है तो जफन संधी ही तहल कि स्वर्वच섯 एम दोनों चीजे दोनों वन क्या हैं श्रमराफ को 사람filled है, क्उस्वर के सांथ स्वर्वच्ण होने क्या वाले विपार हो मैं श्वर्वच्छण मि जेप तुसको आप संधी करके बताओगे विध्या धन आले अब याज आपको पता से लेगा कि शुर के साथ शुर का यह आपको बोलेगे यहां पे विध्या में झातों है इसको अगर में बहुत विफ्तार से लिठी ओन की और उसमें बड़ा अदोडा हु establishment फिर यहां पे आले लिखा हुया है इसका मतलब क्या हो गया यहां पे जो बड़ा आखा इसके साथ बड़े आखा सन्योग होकर यह क्या वन गया हमारा विद्याले वन गया है तो यहां पे श्वर के साथ स्वर का सन्योग हुआ है तो यह पर श्वर संधी को अभी मुझे पता आपको बिल्कुल भी समझने में आया, जब हम बिटेल में संधियां पढ़ेंगे बहुत अच्छो के आपको समझने आपको स्वरसंधी मुखता वो सब जगे अलग अलग लिखा हुआ है कि कहीं पांच प्रकार की संधियां होती है, स्वरसंधी भी बात करें, नॉर्मल संधी मैं आपको अन्वाध चंदु करकार की ने है कुग है अनुष करक मीरा प्रफरीर काहना है तो आपको मैं आपको रिखे वह नगल घृणी का जो लो, रोलग coloca म स्वरसंधी ने हां, तो आपको मैं जगे करना में है। ऐसे आप कहीं कहीं देखोगे एक चोटी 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 पैस्पूट है, हमको क्रिकर्णी करेंगे हम अनुवाद संधी का, जो हमारे पॉलज में सुफ़र की जाती है, ठीके, तो स्वरसंदी वहां पे कित्मों आज्ट्रकार के हैं, दीरगयो व्रद्धी, आयादी, परूप गुड़ संधी, यण संधी पूरी कोर सवर्द्धी, इनमें से मुख्व रूपे जो इंपोर्टेंट होती हैं एक्जाम के लिए वो दीरगयो संधी, गुख्व व्रद्धी हो, यण हैं और आयादी संधी, ये पांच जी मुख्व रूपे, तो मुख्व रूपे स्वर सं दीरग संधी की परिखा दीरग मतलत हो झाला हमारा जो खोटा वाला अक्षर है जो बड़ा हो जाना है, तो यहां पे तुल मिलाग़े अक्षर में बदले, यहां पे दीरग संधी जब दो चब्दों की संधी करते समय यहां पे जो लिखा है अगर ऐसा हो रहा है तो यहां पे दीर की संधी होती है क्या जैसे तहले को समझे जैसे इसी एक्जामपल लोती हूँ विद्याले विद्या धन आले इसके मैं आप दोड़ी मिखी जी जन धा हलंक वाला कीशी हलंक वाला क्यों रहेगा कंप्लीट नहीं होगा हलंक का मीनिंग होचा है यह जो वर्ण है कंप्लीट नहीं है इसमें अभी फोटो आ को जोड़ने की जरियोग है तभी वो पूरा ज़ा बनेगा है जो कि अब यहां पर में बड़ा आलिख दू पिर हमने यह प्रथम पद कहलाता है यह अंतिम पद कहलाता है तो ये प्रथम पद और ये अंतिन पद अंतिन पद अंतिन उजी लिखो प्रथम या पस्चात वाला पद या अंतिन पद गिल्डू तो प्रथम पद का लास वाला अंतिन वर्ण प्रथम पद का अंतिन वर्ण उस्मी जादा सनगने की जर्यत नहीं है में लिख दोटी प्रथम पद का अंतिन वर्ण क्या हमारा बड़ा आगर और अंतिन पद का प्रथम वर्ण अंतिन पद का प्रथम वर्ण क्या है अंतिन पद को हमारा अंतिन पद को अंतिन पद को बाद वाला विप्तिय पद्धी वोई सकते हैं इसका अंतिन पद का प्रथम वर्ण क्या है हमारा बड़ा आगर सन्योग से दोनों बड़े आगर और मिलको बड़ा आगर तो क्या होत यह वाला वर्ण मिल रहा है और आपको क्या बना की दे रहा है इसके बारे में यहां समझने जारे हैं हर एक का आपको अलगल एक जामपल भी समझने वहां अभी तो जब थोटा आप बड़ा आ हो थोटा मतलब प्रथम पद का अंतिम वर्ण ये प्रथम पद का अंचिंग वन की बात कर रहा है, जब ठोटा आहो और अंचिंग बद का प्रथम वर्ण भी ठोटा आहो, सब ये मिलकर क्या बनाएंगे, बड़ा आ बनाएंगे, बात समझ में आ रही है, जैसे यहां पर भी फॉस्ट पद में ठोटा आया, तो किन पद में ये जोटा आया, ये दोनों मिलकर क्या बना लेंगे, बड़ा आ बनाएंगे, यहां पर ये लिखा हुआ है, इधर से ना समिखाके में इसको एक्जाम्पल के साथी आपको समिखांगे, तो जाब ठोटीजी, यहां पर फिर वो लिखा हुआ है, आप इजार पढ़ या फिर बड़ा वाला अक्षर आये, लेकिर उनका क्या होना है, बड़ा ही दिना है, चाहे यहां पर कोई भी अक्षर हो, बड़ा चोटा हो, इसके बाद खोटा या बड़ा कोई भी आये, उन दोनों का जो COMBINATION है, जीरगजी बनाएं, तभी तो इसका नाम क्या पढ़ा ह इसमें बनने वाले संजी को हम दीरगी और संजी के देखते हैं अगर आ और आ आ रहा है इसका क्या होगा बड़ा आप्नी होगा ज़से धर-मार्ष को हम हम पढ़ते हैं धर-मार्ष का संजी दिक्षेप करेंगी चीज़ करेंगी यहां पे आपको क्या दिख रहा है धर्म दिख रहा है प्लास अर्थ दिख रहा है अर्थ दिख रहा है अब आप क्या करेंगे यहां पे धर्म में क्या है इसको फोड़ा सा हम तोड़ के लिखेंगे तो धर्म में यह खलंक वाला जब भी आपको इसमें से आ निकालना है तो और यहां पे बड़ा वाला प्लस लगा भी पास या विश्ण कर सकते और यह आर्ट को हमारे पास क्या हो गया प्रथम पद का अंतियम वन और अंतियम पद का प्रथम वन क्या है आ है अब इन दोनों आ के बदले क्या होना है हमारा इन दोनों आ के बदले आ प्लस आ क्या होताइगा बडा आ होताएगा तो यहां को बनाले भर्म अब यहां पे जो बड़ा अ हुआ था, इसको एक बारों इज़ी करके लग दोगए धर्म प्लस बड़ा आ, इन दोनों को मिलाखा क्या बनगा? बड़ा अब इस आ को यहां पे क्या निलेखा अब इस आ को यहां तो वित कि उरका कामी होता है जनजन को पूर्ण करना और जो बढ़ा आ है इसमें जूड़ जाएगा क्या हो जाएगा धर्म बढ़ा आ जुड़ेगा भी ईसे क्लियर होना चुछ है ऐसे आप कोई भी एक्जामपर ले सकते हैं चाहिते जैसे जैसे आप पढ़ेंगे आपको कथिस हो गएगी मत के अनिशार मत प्लस अनिशार अब क्या निकल की आरा है मा साहलन्त वाला होगा इसमें प्लस क्या होगा? फिलिटा आ अब बड़ा प्लस लगा दो आ निशार तुछे अद यहां पे इन दोनों को मिला के क्या होना है बड़ा आ के ना है अब इसको मैं कम्पीर कर देती हूं मां सा अभी नीज पागी इनकी जगे है बड़ा आ प्लस नीजार जो हमारा नीजार बता था वो लिग दिया अद इस आ को इसके अंदर आत्मसाप कर दो उम्मा गोटा प्लस आ रहा है इसके दस एकजामपल है टीए आपको अध्स मेही मिल जाती हो पोड़ा में आप बांडोड कर सकते हैं इसको बाद में ठीक है तो यहां के 10 एकजामपल है अगला हम देखते हैं अगर संधी में चोटा आ बड़ा आ आ का बड़ा आए गा था नीज अ तो यहां पर क्या लिखें लिए आप देवु का आलय जहां पर रहूं की देवाला तो क्या है थोता आ प्लस बड़ा आ यहां पर प्लस क्या हो जाएगा लय हो जाएगा पूरा लिखो देव प्लस आ प्लस लएग, जो क्या हो जाएगा, दे वा लएग, खीछे, आप एक्जाम में लिखेंगे, तो उसी तरीचे से आप तोड़ तोड़ कर लिखेंगे, एना ऐसा निची डारेक्ट आप नएसा लिख दिया, दे खलंक वाला बनाओंगे, फिर वहांपे प्लस लगा कि आ अब जेक्टित ताइम में तो बहुत अच्छा है, परके तुरह समग गिया कि A, A का बड़ा आखी को रहा है, यहां पे दीर्ग हो रहा है, यहां पे दीर को संधी, छीछे, यह वाला पॉइंट हमारा कंपी विगया, बहुत सार एक्जामपल है, आपके फ्यलिख लेंगे, अ बड़ा भिध्याले अगर हम आ को इंदे कि विद्या दूनाले पहले संदीर क्षेश कर दो क्या है विद्या में आलए जहां पर हम विद्या प्राप्त करते हैं अब इस विद्या में मैंने आ को अलग कर दिया तो क्या हो जाएगा हलंक वाला हुझा पिर फ्लस चाहरो जाएगा आपका आ लेगर क्लस बड़ा बढ़ा बना हो यह विध्या लेगनı तो आपसिं महा काहामित महा अनन्य महातमा है अगला हो नंक्स पढते हुँछ को थे आख़ एपाई भूटांए उपना यह फिर फोता इंगो तब दो बड़ा इंगे यह फिर बड़ा इपर अब दों ही तो पाद ने के न whats अब की दो कभी लिखते हैं कि कभी ले थोटा वाला विश्य आता है कि बड़ा वाला विश्य आता है कभी प्लस क्या हो जयगा? इंधर हो जयगा, इंधर हो जयगा फिर यहां पर क्या ज़एगा? इंधर हो जयगा? प्लस बड़ाई प्लस आधाना और द्राइब इस बड़ी एटी मास्तरा को वा में लगाएंगे तो क्या बन जाएगा का बाम बड़ी इपी मात्रा और आधाना तो था इसको वीन्ड बन जाएगा एसे ही हमारा परिष्चा में थोटा इथा यहां पर बड़ा इथा दोनों मिलकर बड़ी वाली मात्रा बनाने में तो परिष्चा हो जाएगा इसे ही बिएवां डिख लेक्जा इवां योगिंद्र साना योगिंद्र में क्या है कोई योगी हो जो की उंद्रका है ना तो योगी योगी में खुदी इकी मातर आती नहीं है तो प्लस तो तो पर लाँक चाहर नोगा है यहां पर यह जाहलन के वाला था बड़ी नास्ता लग जाएगी और धना हो जाएगा और ज्रॉँद कि तो ऐसे इस्जाम्पल बडा यी बढ़ाए वाला है योगी स्केर्ट मैंने आपको लिक्रिक है अब इसको भी आप इसकर लिए को history और देज़ में कि एपर और बढ़ा यहांसरों यह Is ग्यां सब्सना अने सब्सक्राइब करगा और यहां सब्सक्राइब अब इन दोनों उठी जैसे क्या हो जाएगा बड़ा उंठ हो जाएगा अब यहां से B-G-Group प्लॉज 2 प्लस 10 आग यहां से 20 में वहां में ऊथी मात्रा क्षोटा उं इससे बड़ा ऊथा बड़ा उं छोटा उथा बड़ा उथा जोड़ा आलिया कि यहां पर मात्रा कि मिल्पार्ण प्लस 10 गैसे वी नहीं करते हैं अब लास में देखते हैं रिषी वाला तो रिषी में क्या होगा तो इस रिषी हो दूसरा रिषी हो वहां पे करें देखते हैं वहां पे इसी मात्रा आपी नहीं है मंगल में भी नहीं आए कृती वाली मात्रा मिलागे दो रिषी वाली मात्रा बनजा इस पिक्त्र रिषी खोता रिषी ठोटा रिषी बना की बड़ा वाला रिषि की मात्रा बना लेका यहां पे B secondo RENUM यहां पे यह वाले RENUM में आप क्या करदे की यह वाला रिषि इसके भिखी बता देकी इसको फलंप लग जायगा, these przy a קχ subst रिषि 3 plus RENUM ठीचे अब यहां पे इसके जगों क्या हो जाएगा यहां को जब मात्रा इधर लगते है यह सब दिगाया गुजातर ऐसी मात्रा वह हंची है कि क्या वच्छे रहारा एक सिर्यनम आजाएगा अपको आपको अपको आपको आपको अपको आपको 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 आपके आगा है तो लिए वाइंगोड करते हैं। उपनी पॉण्टेक्ट नम्मा लिखा अगर आपके कोई पबलम है तो लिए वाइंगोड करने किस पांटक्नी पर कंटक्ट दीक करें। शुरकी बतायोगा जरी का श actu는 netशाने के आफे दोमे के विर सादो हो एक थी घ्तायोक है अग्रेवंग है